अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel cooking dreams with Shaikha. आज मैं कोई रेसिपी बनाने वाली नहीं हूँ, आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ क्लीनिंग प्रोसेस। अब मैं किस चीज़ को क्लीन कर रही हूँ, चलिए देखते हैं। ये देखिए, मैंने लिया है बोटी यानी इंटेस्टाइन्स, और इसको वज्री भी कहते हैं। चलिए, इसको डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स हैं इसके, लेकिन हम सिर्फ एक ही वर्ड यूज़ करेंगे, बोटी। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने बोटी को इस तरह से उल्टा कर लिया है। इसको उल्टा करके इस पार्ट को हम कट करेंगे और इस पार्ट को मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगी क्या करना है। देखिए, अब इस तरह से मैं इसको लंबाई में काट लेंगे। अब चलिए, इसको भी हमें काटना पड़ेगा। ये हम यूज़ नहीं करेंगे, ये बकरे की बोटी की गंदगी है। देखिए, ये जो गोल जैसा आपको दिख रहा है, इसको भी हम यूज़ नहीं करेंगे, इसको भी हम काट कर फेंक देंगे। जिस पार्ट को हम यूज़ नहीं करेंगे उसको हमें काट देना चाहिए। देखिए, मैं आपको फिर से बता रही हूँ ये पार्ट होता क्या है। चलिए, अब मैंने इसको अच्छी तरह से काट के फैला लिया है। अब मैं ये बताऊंगी ये होता क्या है आपको। देखिए, इसको भी हम आधा आधा करेंगे। हम इसको हज़ार खाने बुलाते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्टीशंस होते हैं। हम उस पार्टीशन को क्लीन करना चाहिए। अब मैंने इसको अच्छी तरह से फैला लिया है। किसको? बोटी को, इस तरह से। अब हम इसको गर्म पानी में क्लीन करेंगे। हमारा पानी फुल अच्छे से पकना चाहिए। उस पकते हुए पानी को हम इस बोटी के ऊपर डालकर इस तरह से अच्छे से बोटी को उसमें डुबो देंगे। उसके बाद अब हम इसको निकालने की कोशिश करेंगे। देखिए, इस तरह से हमें निकालना चाहिए। ये कितनी आसानी से निकल जाएगा। इसका जो ऊपर का लेयर होता है कुछ बाल के जैसा, उसको हमें अच्छी तरह से क्लीन करके निकाल देना चाहिए।
ऐसा निकालना चाहिए कि हमारी boti बिल्कुल एकदम सफ़ेद रंग की होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ना दोस्तों, कितना मोटा है करके। इसको भी हम धीरे धीरे करके अच्छे से निकाल देंगे और सारी boti को हम चेक करेंगे कि ऐसा कुछ बचा हुआ है या नहीं। ये ज़्यादातर आपको कोनों में बच जाएगा, कॉर्नर्स में। इस कॉर्नर्स को भी मैं कैसे साफ़ करूँगी ये भी मैं आपको दिखाऊँगी, देखते रहिएगा। देखिए, इस तरह से हमें कॉर्नर्स को पकड़कर निकालना चाहिए और ये तो आसानी से हाथ में भी निकल जाएगा दोस्तों। ये देखिए, इस तरह से उंगली से भी हम इसको निकाल सकते हैं। चलिए, अब मैंने पूरे यानी कि सारे कॉर्नर्स चेक कर लिया है, कुछ भी नहीं है। हमारी बकरे की boti साफ़ हो चुकी है। मैं यहाँ पे दो सेट को क्लीन कर रही हूँ। पहला सेट जो मैंने क्लीन किया था वो तो गोरे बकरे की होगी शायद, इसीलिए उसकी boti गोरी थी। अब मैं इसको क्लीन कर रही हूँ। ये boti तो बहुत ही काली है दोस्तों। देखिए, अब गोरी boti कैसा क्लीन करते हैं वो तो आपने देख लिया। अब मैं यहाँ पे काली boti को साफ़ कर रही हूँ, इसको भी देख लीजिएगा। ये भी साफ़ होकर सफ़ेद रंग में ही बदलेगी, ठीक है। अब इसको भी हम इसी तरह से क्लीन करेंगे जिस तरह हमने पहले गोरी boti को साफ़ किया था। चलिए, अब इसको भी मैं जल्दी जल्दी करके आपको दिखा दूँगी। देखिए, इस तरह से इसे भी क्लीन करना चाहिए। जब हम इसको आ, काट कर फैलाएँगे तभी आपको पानी हमारे चूल्हे पर रख देना चाहिए गर्म होने के लिए। पानी इस तरह से गर्म होना चाहिए कि उसमें अच्छे से उबाल आना चाहिए, ठीक है। ये देखिए, ये तो कितना काला था, ये भी कितना सफ़ेद हो चुका है, यानी boti तो सफ़ेद ही होती है, है ना दोस्तों, सफ़ेद ही होती है ना। चलिए, अब मैं इसको पूरी तरह से साफ़ कर दूँगी। साफ़ करने के बाद इसको धो के साइड में रख दूँगी। लेकिन दोस्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि हमारा पानी उबलता पानी ही होना चाहिए, ठंडा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा भी ठंडा नहीं रहना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको इस पार्ट को भी कैसे क्लीन करना चाहिए उसको भी दिखा रही हूँ। ये तो बहुत ही आसान है, ये तो हाथों से ही निकल रहा है।
देखिए, अब इस तरह से साफ़ करने के बाद हमारी boti लगेगी। चलिए, अब हम चलते हैं जो हमने वो हज़ार खाने रखे हुए थे उसको क्लीन करने के लिए अब हम वहाँ पे चलेंगे। अब मैंने उसको ले लिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसको कैसा क्लीन करना चाहिए। ये तो बहुत ही गंदा होता है दोस्तों। अगर आप चाहिए तो इसको पहले ही धोकर बाद यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं धोया है क्योंकि पहले मैं इस पर गर्म पानी डालना चाहती हूँ। गर्म पानी डालने से बहुत जल्द ही साफ़ हो जाएगा। देखिए, इसको भी मैंने ऐसे काट लिया है, काट कर इसको भी मैंने फैला लिया है। अब इसमें भी मैं उबलता पानी ही डालूँगी। देखिए, मैंने पानी डाल दिया है। अब मैं आ, ऐसे इस तरह से मैं साफ़ कर लूँगी। देखिए कितना साफ़ हो चुका है। अब इन सारे चीज़ों को उसी तरह से मैं साफ़ करूँगी। साफ़ करने के बाद ये कुछ इस तरह से लगेगा। इसके ऊपर भी छोटे-छोटे बाल होंगे। देखिए, आप मेरे हाथ में देख सकते हैं किस तरह से वो निकल रहे हैं। हम अपने उंगलियों के मदद से इसको साफ़ करेंगे। आप इसके पार्टीशंस को भी देख सकते हैं ना, किस तरह से इसके पार्टीशंस हैं, इसीलिए इसका नाम हज़ार खाने रखे हुए हैं। चलिए, मैंने अब सारे चीज़ों को क्लीन कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से लगेगा हम क्लीन करने के बाद। ये रही हमारी क्लीन्ड boti और ये रही उसकी गंदगी boti की। अब हम चलते हैं हमारे इंटेस्टाइन्स के ओर। मैंने यहाँ पे दो सेट के इंटेस्टाइन्स को लिया हुआ है। अब मैं उसको पहले काट लूँगी। ये तो बहुत लंबे होते हैं दोस्तों, इसीलिए मैंने इसको छोटे-छोटे करके मीडियम साइज़ में काट लिया है कुछ इस तरह से। दोस्तों, मैं यहाँ पे शीख कबाब रॉड यूज़ कर रही हूँ इंटेस्टाइन्स को क्लीन करने के लिए। देखिए, इस तरह से हम लेंगे इंटेस्टाइन को और यहाँ पे हम रॉड रखेंगे, अंदर नहीं डालेंगे, यहाँ पे रखेंगे और उसको ऐसा पुश करेंगे। जब ये ऊपर का पॉइंट आएगा उसको पकड़ के उसको उल्टा कर देंगे, यानी जो आउटसाइड का है उसको हम अंदर डालेंगे और जो अंदर का है उसको हम बाहर लेंगे। इस तरह से क्लीन करेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं ना किस तरह से मैं क्लीन कर रही हूँ और उसकी गंदगी बाहर कैसा निकल के आई हुई है। ठीक है, मैं तो शीख कबाब रॉड यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहिए तो कोई भी स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, मैंने स्टिक यूज़ करके आपको बताया हुआ है कि स्टिक में भी हम कर सकते हैं।
इंटेस्टाइन्स को हम दो मेथड में क्लीन कर सकते हैं। एक, ये जो उल्टा करके धोकर क्लीन कर सकते हैं और दूसरा रनिंग वाटर में भी क्लीन कर सकते हैं। यानी आपको इंटेस्टाइन को टैप के नीचे पकड़कर उसको क्लीन करना होगा। ये दो मेथड में कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधे आधे किए हैं इंटेस्टाइन्स को, आधे मैंने उल्टे किए हैं और आधे मैंने टैप में धोने के लिए रख लिया है। दोस्तों, अब हम चलते हैं दूसरे मेथड की ओर। ये देखिए, मैं पहले इंटेस्टाइन्स को लूँगी, इस तरह से उसकी गंदगी को निकाल लूँगी। सारे इंटेस्टाइन्स की गंदगी को निकाल लूँगी। ये रहे हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन्स। अब मैं लूँगी हमारे लार्ज इंटेस्टाइन्स, यानी कि ये रहे हमारे छोटे अंतड़ी। और अब मैं जा रही हूँ बड़े अंतड़ियों के ओर। ये रही सारी गंदगी और ये रहे हमारे बड़े इंटेस्टाइन्स। हम इन, ये इसको इस तरह से पहले निकाल लेंगे, फिर उसको काट लेंगे, फिर उसके ऊपर किडनी शेप में कुछ रहेगा। मैं देखिए आपको बता रही हूँ, इसको हम इस तरह से निकालना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल किडनी जैसा लगता है। ये बहुत सारे होंगे दोस्तों, इसको हम अलग से निकाल लेना चाहिए और हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। ये उसकी गंदगी है, ये हम फेंक देंगे। अब मैंने सारे आंतड़ियों से आ, सब कुछ निकाल लिया है और ये रहा मेरा सेकेंड सेट और इसको भी मैं ठीक उसी तरह से क्लीन कर लूँगी। और इस पे रहेगा थोड़ा फैट, इसको हम निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे। चलिए अब इसका सब हो चुका है, अब हम चलते हैं इसको वॉश करने के लिए। देखिए दोस्तों, इस तरह से हम इसको ओपन करेंगे और इसके अंदर जाएगा पानी। अब चलते हैं टैप के तरफ, नल के तरफ और डालेंगे इसके अंदर पानी। देखिए इस तरह से पकड़कर हमें पानी को अंदर डालना होगा। जब पानी पूरा अंदर चला जाएगा तो दो उंगलियों के मदद से हम उस सारी गंदगी को इस तरह से खींच लेंगे नीचे के ओर। अब आप देख सकते हैं, देखिए मैं आपको फिर से करके बता रही हूँ, आप ध्यान से देख लीजिएगा। देखिए पानी किस तरह से अंदर जा रहा है। ये रहे लार्ज इंटेस्टाइन्स यानी मोटी अंतड़ी। इसको देखिए पानी अच्छे से अंदर जा चुका है, इसको भी हम वैसे ही धोएंगे। आप चाहिए तो इसको उल्टा भी करके धो सकते हैं। अब मैंने सारे अंतड़ियों को धो लिया है, इंटेस्टाइन्स को। ये देखिए बिल्कुल साफ हैं, कुछ भी नहीं है।
अब अगर कुछ बचा हुआ है तो उसे भी मैं इस तरह से धोऊंगी। इसमें एक टीस्पून हल्दी डालूँगी और दो टीस्पून नमक डालूँगी। डाल के इसको दोनों हाथों के मदद से अच्छे से मसल कर जो कुछ भी बचा रहा होगा उसको भी मैं निकाल कर धो दूँगी। धोने के बाद हमारे इंटेस्टाइन्स यानी अंतड़ियाँ कुछ इस तरह से लगेंगी। अब मैं चलती हूँ चॉप करने के लिए। मैं इसको मीडियम साइज़ में चॉप कर रही हूँ। मैंने इंटेस्टाइन्स को भी चॉप कर लिया है और boti को भी चॉप कर लिया है कुछ इस तरह से। ये आप देख सकते हैं ना दोस्तों। चलिए अब मैं इन दोनों को भी धोने वाली हूँ। अब इन दोनों को मैं मिक्स करके इन दोनों को भी धोने वाली हूँ। मैं इसके साथ वो जो फैट निकाल के साइड में रखा हुआ था उसको भी मैंने इसमें डाल दिया है और उसको भी इसके साथ धो रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूँगी एक टीस्पून हल्दी और दो टीस्पून नमक। अब मैं इसको भी दोनों हाथों के मदद से अच्छे से इसको मसलूँगी और फिर रनिंग वाटर में इसको भी धोऊंगी। और मैं मैशर के मदद से इसको अच्छे से प्रेस करके अगर कुछ भी और रहेगा तो इसके मदद से भी वो अच्छे से निकल जाएगा। लेकिन इस प्रोसेस को करने के लिए आपको छन्नी की ज़रूरत पड़ेगी। आप छन्नी ही लेना दोस्तों। देखिए अब मैंने धो दिया है। धोने के बाद हमारी boti अंतड़ी इस तरह से धो के रेडी है। चलिए आप भी सेम इसी प्रोसेस को फॉलो कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको इस प्रोसेस को करने में कैसा लगा। Thank you everyone for watching. Please like, share and subscribe to my channel. अल्लाह हाफिज़।